फ्रेंड्स आज बनाएंगे बहुती बढ़िया से साबुदाने की खीर देखिए कितनी अच्छी दिख रही है बहुती गाड़ी है और ये बिना महनत के बनाई गई है तो फ्रेंड्स आज के वीडियो में साबुदाने की खीर की बहुती आसान से रेसिपी शेयर करने जा रह ए रेसिपी लेकर आई हो तो फ्रेंट सटेप बय्स टेप देखिए गाँ और सारे स्टेप अब फॉलो करेंगे तो आपकी जो संबुदने की खीर है वो भी इतनी बढ़िया बनकर तयार होगी तो फ्रेंट सलिए देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं तो इसे बनाने के लिए मैंने लगबग 100 ग्राम के करीब साबुदाने को भिगो दिया था तो एक बार आप पानी से धोले और दो घंटे के लिए से भिगो दे और यहां पर हमें एक लीटर दूद ले लेना है और इसके अलावा चीनी लेनी है तो दो तीन से चार एलायची के दाने निकाल लिये हैं और कुछ केसर के धागे ले लिये हैं और चीनी यहां पर मैंने दो बड़े चममच ले लिया है तो फ्रेंट्स आप ये सारे इंग्रेडियंट्स ले ली जिए और अब चलते हैं साबुदाने के खिर बनाने के प्रोसेस पर यहां पर मैंने इंडक्षन पर पैन रख दिया है और जो एकली लिटर दूद मैंने लिया था उसे इस पैन में डाल दिया और अब इसे बॉल होने देंगे तो फ्रेंट्स दूदको हमें हाई फ्लेम पर बॉल होने देना है और दो से तीन उबाल आने पर मैं यहां डाल दूंगी केसर और इलाइची दो से तीन छोटी इलाइची के दाने आप निकाल लीजिए और दस से पंदरा केसर के धागे भी आप इसके अंदर डाल दीजिए इससे साबू दाने की खीर में फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा और अब इसमें 5-6 उबाल आने देंगे और हाई फ्लेम पर इसे पकने देंगे तो फ्रेंट्स 5-6 उबाल आने के बार जो साबू दाने मैंने भीगो कर रखे थे उसका पानी निकाल कर इसमें डाल दूगी तो आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने साबू दाने इसके अंदर डाल दिये हैं और दो घंटे जो हमने साबू दाने भीगोए हैं तो अच्छे से फूल कर तयार हो गए हैं और अब हमें साबू दाने डालने के बाद फ्लेम को लो कर देना है तो फ्रेंट्स ध्यान रखे कि जैसे ही हम दूद के अंदर साबू दाने डालेंगे हमें फ्लेम को मीडियम या लो कर देना है हाई नहीं रखना है और इस तरह से आप देख सकते हैं कि धीरे-धीरे साबू दाने इसके अंदर और भी बड़े होते जा रहे हैं तो फ्रेंट्स एक इंपोर्टन स्टेप यही है कि जैसे ही आप इसके अंदर साबू दाने डालेंगे तो फ्लेम को आप मीडियम या लो कर दे फ्लेम को हाई न रखे नहीं तो जो साबू दाने हैं वो तले में चिपक जाएंगे तो आप देख सकते हैं कि धीरे-धीरे जो साबू दाने हैं और भी फूलते जा रहे है तो फ्रेंट्स 2-3 उबाल आने के बाद इसमें हम दो बड़े चम्मच चीनी के डाल डेंगे और चीनी आप अपने थोसर टेस्ट के अकॉर्डिंग कंमी जाधा कर सकते हैं अगर आपको ज्यादा पसंद अतो आप ज्यादा भी एड़ कर सकते हैं तो यहाँ पर दो से तीन उबाल आते ही मैं फ्लेम को ओफ कर दूंगी और इसे ठंडा होने के लिए रख दूंगी जैसे जैसे खिये ठंडी होती जाएगी वैसे वैसे और गाड़ी होती जाएगी तो friends, आप यहाँ पर देख सकते हैं कि मैंने इसे ठंडा होने के लिए रख दिया था तो लगबग 1 घंटा मैंने इसे ठंडा होने के लिए रख दिया था तो इसमें जो साबुदाने हैं वो कितने बड़े होकर फूल गए हैं और जो खीर है वो भी बहुत गाड़ी हो गई है अब यहां पर मैं कुछ डायफूट्स डाल दूंगी तो मैंने कुछ किश्मिश, बादाम, काजू और पिष्टा इसके अंदर डाल दिया है तो फ्रेंट्स आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग जो भी डायफूट्स डालन तो फ्रेंट्स लीजिए तयार है साबूदाने की बढ़ियासी गाड़ी और मलाईदार खीर तो आप भी ट्राय करिए रेसिपी और एक बात का विशेश ध्यान रखें कि जब आप साबूदाने डाले तब फ्लेम को मेडियम या लो कर दे और उसे बीच-बीच में चलाते जिससे की साबूदाने तले में ना लगे जब आप साबूदाने दूद के अंदर डाले तो उसके बाद हमें इसे ज्यादा नहीं पकाना है किवल 3-4 मिनट तक आप इसे पका सकते हैं उससे ज्यादा अपना पकाए और उसके बाद जितना आप इसे ठंडा करने रखेंगे उतने हे दाने फूलते जाएंगे और खीर गाड़ी होती जाएगी फ्रेंड्स इन टिप्स और ट्रिक्स के साथ आप साबूदाने की खीर बनाएंगे तो आपकी जो साबूदाने की खीर है वो पहले से बहुत अच्छी बनेगी आपने शायदी इन टिप्स और ट्रिक्स का इस्तमाल किया होगा, तो आज मेरी तरीके से एक बार बना कर देखिए, आपको ये तरीका बहुत ही अच्छा लगेगा, और इस तरह से ये जो खीर बनती है, बहुत ही स्वाधिस्ट बनती है, और एक बार बना कर आप इसे फ्रिज में स्टोर कर सकते हैं, आप 5-6 दिन तक इ इसे क्राब नहीं होगी, ज्यादा मातर में बना कर भी आप इसे रख सकते हैं, आप दे, बना कर दे, तक बना कर भार बना कर दे, और पर इसे रखंडे हैं, और इस रखंडे से, ये जादा